नमस्कार। सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। आपका सबसे पहला सवाल है, आप लिखती हैं, मुझे आउट ऑफ इंडिया सेटल होने के चांसेस हैं या नहीं है। देखिएगा, आपकी जो जीवन की रेखा है ये यहाँ पे अपने उद्गम स्थान से निकल करके और केतु की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है, केतु के साथ मिलन कर रही है, मणिबंध की रेखाओं से मिल रही है। और यहाँ पे देखेंगे तो धीरे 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 एक इस प्रकार का द्विभाजित हो रही है। देखिएगा, सबसे पहली चीज यही है कि आप अपने जीवन काल में जो उन्नति करेंगे न, अपने जन्म स्थान से दूर उन्नति कर पाएंगे। जन्म स्थान में रहकर आप न तो अच्छी तरक्की कर पाएंगे, न आपको एक अच्छी कामयाबी हासिल होगी। और जन्म स्थान से दूर का मतलब अपने जन्म जो स्थान है उससे दूर होना होता है, चाहे देश के किसी कोने में हो या विदेश में हो। और यहाँ पे विदेश में अभी सेटल होने के लक्षण तो नहीं दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये निश्चित तौर पे है कि अगर आप विदेश की कोशिश करें, अभी तो नहीं, लेकिन जो बहुत ही अच्छा समय आ रहा है आपके जीवन का, वो जब आप बयालीसवें वर्ष में प्रवेश कर लेंगी तब आपको इसका जो है बहुत ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। आप जो है out India, out of India आपको जाना चाहिए। आप अपने जीवन काल में बड़े स्तर की कामयाबी को हासिल कर लेंगे। अब थोड़ा सा दूसरा सवाल लेने से पहले इस जीवन की लकीर के बारे में और जान लेते हैं। देखिएगा, जब भी ये केतु से मिलती है तो मैंने प्रैक्टिकल रूप में जितनी भी हथेलियों का विश्लेषण किया है, तीन चीजें प्रैक्टिकल रूप में देखी हैं जो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। जीरो पॉइंट वन परसेंट भी किंतु परंतु नहीं है। जितनी भी हथेलियों को मैंने देखा है, अब यहाँ पे मैं पढ़े लिखे की बात नहीं करूँगा, शास्त्र की बात नहीं करूँगा, जो मैंने प्रत्यक्ष देखा है उसकी बात करूँगा। सबसे पहला, ऐसे लोगों की उन्नति अपने जन्म स्थान से दूर होती है। जन्म स्थान में रहकर ये व्यक्ति जो है एक सामान्य इंसान बन के रह जाते हैं। दूसरा, इनका जो प्रारंभिक दौर होता है कम से कम चालीसवें वर्ष तक का, ऐसे में ये कई बार संघर्षों का बहुत ज़्यादा सामना इनको करना पड़ता है, कई बार उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा झेलने पड़ते हैं और कई बार अस्थिरता का भी इनको सामना करना पड़ता है। ठीक, तीसरा, ऐसे लोग इस प्रकार के अपने जीवन काल में कर्म करते हैं कि अंत में जीवन लेने का जो मुख्य उद्देश्य होता है मुक्ति को प्राप्त करना, मुक्त होना, मोक्ष की प्राप्ति करना, इन लोगों की मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। ये रेखा ऐसी जीवन रेखा जो केतु से मिलती है वो मोक्ष का कारक है केतु ज्योतिष में, कलेक्टिव कर्माज का कारक है केतु ज्योतिष में, सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है केतु ज्योतिष में। और जब जीवन केतु के साथ मिलकर आगे बढ़ता है तो ऐसे में जो पूर्व जन्म के कर्म है ना, जो संघर्ष वाले कर्म हैं, जो हमने गलत कर्म किए थे उस टाइम, अब सांसारिक जीवन में जो व्यक्ति रहता है वो हमेशा जो है सदमार्ग पे ही नहीं चल सकता है, पुण्य ही नहीं कर सकता है, पाप भी उससे होते हैं। तो पूर्व जन्म में जो पाप वाले कर्म थे वो व्यक्ति प्रारंभिक दौर में उनको झेलता है और उसके बाद उसके पुण्य उजागर होते हैं, प्रारब्ध के पुण्य कर्म उजागर होते हैं और ये इस जन्म में व्यक्ति को कहीं ना कहीं जो है बड़े लाभ दिलाते हैं। पुण्यशाली ऐसा व्यक्ति होता है, भाग्यशाली ऐसा व्यक्ति होता है, ठीक है ना। और अपने जीवन में ऐसा कर्म करता है कि अंत में उसको मुक्ति की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है, ठीक है ना। दूसरी बात, ये दो भागों में विभक्त होना इस बात का इशारा करता है कि ये जातिका घूमने फिरने की बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगी। और शौक लेके तो हर व्यक्ति पैदा होता है, लेकिन सबके शौक पूरे नहीं होते हैं। लेकिन ऐसे जो लोग होते हैं इनके शौक पूरे होते हैं। ये लोग अपने जीवन में चाहे कितना भी संघर्ष करें, लेकिन अंत में अच्छा खासा पैसा बना करके, अच्छी खासी प्रॉपर्टी बना करके आगे जनरेशन के लिए छोड़कर जाते हैं। ये इनकी खूबियां होती हैं और 101% ये खूबी एकदम परफेक्ट निकलती है। ठीक, अब दूसरी चीज थोड़ा इसी से संबंधित देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आपकी ये क्या रेखा है, मस्तिष्क की रेखा है। कहाँ पे जा रही है? सीधा चंद्रमा पे जा रही है। ये मस्तिष्क की रेखा सीधा चंद्रमा पे जा रही है और चंद्रमा यहाँ पे क्या है, पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है, कमजोर स्थिति में बैठा हुआ है। और जब मस्तिष्क रेखा पूरी तरह से चंद्रमा पे चली जाए तो ये वर्तमान समय को बताता है कि इस अवस्था में आप प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाली जातिका हो गई है। ज़्यादातर आप हमेशा कल्पनाओं में डूबी रहती हैं।
आपका मन कहीं ना कहीं एकाग्रचित भी नहीं हो पा रहा है। लेकिन भविष्य में क्या है, खास करके 42 ईयर से बयालीसवें वर्ष से क्या स्थिति आ रही है कि निश्चित तौर पे आप एक श्रेष्ठ सफलता को भी अर्जित करने वाली है। लेकिन मन की जो कल्पनाशीलता है वो बहुत ज़्यादा रहेगी, कल्पना में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और दूसरी बात देखिएगा, जहाँ से इन रेखाओं का उद्गम हो रहा है, यहाँ पे बहुत बड़ा गैप दिखाई दे रहा है। ये गैप क्या बता रहा है? आप एक स्वतंत्र विचारधारा की जातिका हैं, अपने मन मन की मालकिन हैं, मन मर्जी की मालकिन हैं, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप काम नहीं कर सकती हैं। अपने स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैनेजमेंट की क्षमता आपके अंदर बहुत अच्छा है। रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना आप जो है छोटी उम्र से ही जान गई है। हाँ, दो कमियां आपके जीवन में है इसकी वजह से। एक तो मंगल का इसमें सीधा प्रभाव पड़ रहा है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचता नहीं है, चीज़ों का एनालिसिस नहीं करता है, ओवर कॉन्फिडेंस में ऐसा व्यक्ति फैसला लेता है और उसकी वजह से जीवन में पछताना पड़ता है। उन निर्णयों की वजह से, उस ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से आपको थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस से बच के चलना होगा। दूसरा, ऐसा व्यक्ति कहीं ना कहीं उताला उतावलापन बहुत ज़्यादा दिखाता है और धैर्य की भी कमी ऐसे लोगों के अंदर रहती है। तो इन दो तीन चीज़ों से आपको थोड़ा बच के चलना होगा, तब आपके जीवन में बेहतरीन स्थिति आएगी। अब एक चीज़ और दिखाई दे रही है, दो चीज़ें, फिर आपका दूसरा सवाल लेता हूँ। यहाँ पे हृदय रेखा देखेंगे तो हृदय रेखा कहीं ना कहीं किसके बीच में जा रही है? आपकी मिडिल की फिंगर और आपकी इंडेक्स की फिंगर, इन दोनों के बीच में दृष्टिगोचर कर रही है। आप आराम से देखिएगा। अब इसको प्रिंट मैं करना छोड़ देता हूँ। ये है आपकी जो है हृदय रेखा, किसकी तरफ देख रही है आप खुद देखिएगा, मिडिल फिंगर और आपकी इंडेक्स की फिंगर। किसका प्रभाव पड़ रहा है हृदय रेखा पे? देवगुरु बृहस्पति का और भाग्य स्थान शनि का, जो कर्म को भी देखता है। इन दोनों ग्रहों का बलाबल इसमें आ रहा है। तो ये क्या बता रहा है देखिएगा, जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी आप अपने जीवन काल में बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी जातिका हो जाएंगी। आपकी सोच बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाली है, बहुत आगे बढ़ने की रहेगी, महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी। गुरु का सीधा प्रभाव पड़ रहा है, देव गुरु बृहस्पति का।
इसका मतलब आपकी इच्छा भी हमेशा एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी। वहीं शनि का प्रभाव पड़ रहा है जो भाग्य स्थान है, कर्म को देखता है। इसके प्रभाव पड़, पड़ने के कारण आप आगे बढ़ने के लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए वो आप करेंगे भी, ये भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन थोड़ी भावुकता भी आपके अंदर रहेगी, दयालु प्रवृत्ति की व्यक्तित्व भी आपके अंदर रहेगा, ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है इसमें देखिएगा, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है आप इसमें एक रेखा इस तरफ आ रही है और हल्का सा विष्णु का तिलक बना रहा है। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। अभी तक जो मैंने हथेली का विश्लेषण किया है ना, उसमें सबसे मुख्य पॉइंट यही है जो आपके काम का सबसे ज़्यादा है। इसका मतलब है, देखिएगा, यही चीज़ है जो आपके जीवन को एक बेहतरीन स्थिति में ले जाएगा और इसी के कारण आप अपने जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति करेंगे, मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति करेंगे, आप संतान सुख का भोग करेंगे, दाम्पत्य जीवन का अच्छा जो है भोग करेंगे, अपनी इच्छाओं की पूर्ति होगी और कहीं ना कहीं जीवन में यश की प्राप्ति होगी। ये क्या बता रहा है कि जो आपके पंच महाभूत है, जिनसे शरीर बना हुआ है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के अष्टाचक्र हैं, जो आपके शरीर में नवद्वार हैं, जो आपके शरीर के पंच महाकोश हैं, पांच ज्ञान इंद्रियां हैं, पांच कर्म इंद्रियां हैं, उनके अनुसार आपके जो आराध्य देव हैं वो भगवान विष्णु हैं, सुप्रीम पावर, जगत का पोषण करने वाले, ठीक है ना, भगवान विष्णु, आहा, वो आपकी इष्ट देव है। आपको अपने इष्ट के प्रति पूरी तरह से समर्पण की भावना, समर्पित हो जाना चाहिए। जब आपका समर्पण चरम सीमा पे पहुंच जाएगा, आपको जीवन में कुछ करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं रहेगी। आपके काम आपने सोचा और काम हो जाएंगे, ऐसी स्थिति आ रही है। लेकिन अगर आप अच्छे कार्य करते हैं, अच्छी राह पर चलते हैं, तो किसी भी कार्य में आपको आने वाले समय में अवश्य सफलता मिलेगी। आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में खूब लोकप्रियता और सम्मान भी पाएंगे। अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती होगी, ये निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। अभी मैंने देखे, देखिएगा, एक ही सवाल लिया है आपका और इतनी सारी चीज़ें उसमें बता, बताई है।
दूसरा सवाल ले लेते हैं। दूसरा आप लिखती हैं, मैं हमेशा सबके बारे में सोचती हूँ, लेकिन आखिर में सब मुझे ही बुरा बोलते हैं। यश की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, यश नहीं मिल रहा है। चाहे आप किसी को जो है अपना सर काट कर भी दे देने, दूसरा यही सोचेगा कि इसका इसमें कोई स्वार्थ रहा होगा, इसीलिए इसने ये मूर्खता की है। और उसका कारण क्या है? दो कारण है। एक तो आप देखेंगे सूर्य की उंगली, इसमें एक पोर, दो पोर और तीन पोर सबके होते हैं, लेकिन आप देखेंगे तो आपकी इसमें ये वाली जो रेखा है, ये रेखा सूर्य को दूषित करती है। सूर्य कितना भी अच्छा हो, कितने भी अच्छे चिन्ह इसमें बने हो, ये सूर्य को दूषित करता है। और जब सूर्य दूषित होता है तो व्यक्ति का जो मान सम्मान प्रतिष्ठा है, जो यश है, वो नहीं मिल पाता है। दूसरा, ऐसे में व्यक्ति जो मेहनत करता है, जो परिश्रम करता है, उसका जो पूरा श्रेय है, पूरा क्रेडिट है, वो व्यक्ति को नहीं मिल पाता है। जो व्यक्ति के अंदर क्वालिटी होती है, जो व्यक्ति के अंदर योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पाती हैं, चीज़ें निखर के नहीं आ पाती हैं। ऐसे में व्यक्ति को एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसे में अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो व्यापार में न तो वो ग्रोथ मिल पाती है, न तो जो है व्यक्ति को फैलाव मिल पाता है, न विस्तार मिल पाता है, न व्यक्ति एक ब्रांड बनकर उभर पाता है, जिसके लिए उसने पूरा जो है सब कुछ जो है दांव पे लगाकर व्यापार में गया था। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, आपको नौकरी में ग्रोथ नहीं मिल पाती है, जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। और देखिएगा, अगर सूर्य इस प्रकार से हो तो सूर्य सरकार का कारक है, सूर्य राज्य औषधि का कारक है, ठीक है ना, सूर्य आपकी प्रतिष्ठा का कारक है। ऐसे लोगों के कार्य 99.9% तक तो बन जाते हैं, लेकिन 100% में तब्दील नहीं हो पाते हैं, ठीक है ना। ऐसी स्थिति को ये देता है। ये इस रेखा के कारण आप सबके लिए तो सोचती हैं, लेकिन आखिर में सब आपको ही बुरा बोलते हैं, ठीक। अब आप लिख रही हैं, मुझे नौकरी में आगे बढ़ने का कोई योग है, तीसरा आपका सवाल है। अब योग कब बन रहा है देखिएगा, यहाँ पे ये देखिएगा कोबड़ निकली हुई है। और जब ये कोबड़ निकलती है तो व्यक्ति की इंटेलिजेंटता को बताती है, व्यक्ति का बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहता है। लेकिन शुक्र को बयालीसवें वर्ष तक, ज़्यादातर असर इसका चालीसवें वर्ष तक रहता है, ये थोड़ा सा जो है दूषित कर लेता है। और उसमें भी अगर जाल बना हुआ हो तो इसका प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। ठीक, तो यहाँ पे बयालीसवें वर्ष में या चालीस के बाद इकतालीस और बयालीस दोनों वर्षों में, ज़्यादातर बयालीसवें वर्ष में नौकरी में आगे बढ़ने के योग बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं। बयालीसवें वर्ष में मन पसंद के योग आ रहे हैं। तब तक आपको तीन चीज़ों से बचकर चलना है। आपको जल्दबाजी में कोई बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना है, आपको जीवन में उतावलापन नहीं दिखाना है, भावनाओं के वशीभूत होकर बहुत बड़ा निर्णय नहीं लेना है। अगर इस निर्णय के चक्रों में आप फंस गए तो जीवन काल में संघर्ष की स्थिति रहेगी, धन हानि होगी और व्यवसाय संबंधी काम कर रहे हैं, करने की सोच रहे हैं तो अभी न करें। अगर कर रहे हैं तो बड़ा सोच समझ कर करें। व्यवसाय में नहीं तो नुकसान को दिखा रहा है। जीवन में कभी भी आप पार्टनरशिप में कार्य न करें। और एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। और खासकर आपके जीवन में धन कमाने की जो बेहतरीन स्थिति आ रही है वो थोड़ी सी लेट आ रही है। बयालीसवें वर्ष की आयु से चीज़ें अपने आप ठीक होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन एक बहुत बड़ी बात है आपकी हथेली में, आपकी हथेली में जो आपके जीवन का पैंतालीसवें वर्ष है उसमें भाग्योदय की स्थिति आ रही है। और उससे भी बड़ी बात, छप्पन वर्ष की आयु के बाद और ही बहुत अच्छा समय आपका कहलाएगा। लेकिन थोड़ा योगा है, प्राणायाम है, ये चीज़ें जरूर करें, क्योंकि जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम की संभावना, जिसको साटिका की प्रॉब्लम कहते हैं, उसकी संभावना भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। ठीक, अब आपने लिखा है चौथा प्रश्न, मेरे पैसे बहुत जगह अटके हैं लोगों की मदद करने में, क्या वो मुझे वापस मिलेंगे? अभी आपको वो वापस मिलते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं। क्यों नहीं दिखाई दे रहे हैं? देखिएगा, ये जो चीज़ बन रही है आपकी हथेली में, नेगेटिव ऊर्जा और उसमें नाड़ी रेखाओं का काटना।
इसको सबसे पहले आपको अपने जीवन से निकालना है। कैसे निकालेंगे, क्या प्रभाव इसका पड़ता है? देखिएगा, हथेली में जाल बनना हस्तरेखा में अच्छा नहीं माना जाता है। सबसे पहला इसका प्रभाव पड़ता है आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे। जीवन में उलझन की स्थितियाँ बहुत ज़्यादा आ जाती हैं। ऐसे में व्यक्ति बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में रहता है, दुविधा में रहता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है कि मुझे करना क्या चाहिए और किस तरफ जाना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक सेहत पे। आर्थिक रूप से ये आपको बीमारों अवस्था में ले जाती है। आर्थिक रूप से ये आपको दरिद्रता की अवस्था में धकेलती है। और तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी रिश्तों पे, खासकर आपका दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, आपका परिवार का रिश्ता और आपका कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं, व्यक्ति को चरम सुख का भोग नहीं मिल पाता है। चौथा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पर, चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश करती है। पांचवा और सबसे बड़ा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी डेवलपमेंट पे और आपकी प्रोग्रेस पे। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था, उस सफलता के स्तर को ये कहीं ना कहीं माइनस की तरफ दौड़ती है। तो मैं आपको जो है एक वनस्पति स्नान दे दूंगा, एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे दूंगा। आपको विधिवत तरीके से उसकी ओर जाना चाहिए, करना चाहिए, निश्चित ही आपको लाभ होगा। एक बहुत अच्छी चीज़ आपकी हथेली में दिखाई दे रही है, पहले उसको देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो एक रेखा आपकी यहाँ से आती हुई भाग्य स्थान की ओर जा रही है, एक रेखा यहाँ से आती हुई ये भाग्य स्थान की ओर जा रही है। मनी बयालीसवें वर्ष से दो भाग्य की लकीरें आपकी भाग्य स्थान की ओर जा रही हैं। इसका मतलब है कि आपके ऊपर भविष्य में सभी ग्रहों का प्रभाव रहेगा, साथ ही सभी की कृपा आप पर बनी हुई रहेगी। ऐसे में कहा जा सकता है कि बयालीसवें वर्ष से आपकी किस्मत कभी भी चमक सकती है, ठीक है ना। और दूसरा, वहीं आप देखेंगे आपकी एक भाग्य रेखा जीवन की रेखा से मिलती हुई आगे बढ़ रही है।
और हथेली कहीं ना कहीं इसकी रंगत आगे बेहतरीन स्थिति में आती हुई दिखाई दे रही है। हथेलियों का जो आधार है वो भी बेहतरीन स्थिति में आ रहा है, जो इंगित कर रहा है कि 42 ईयर के बाद आपके पास अच्छा खासा धन भी आएगा, आप आर्थिक रूप से बड़ी मजबूत स्थिति में रहेंगी। एक रेखा यहाँ से निकलकर धीरे धीरे आभास हो रहा है अभी और बुद्ध की ओर जा रही है। इसका मतलब है कि आयु आपकी बहुत अच्छी रहेगी, सफलता निश्चित तौर पे जीवन में मिलेगी और खासकर व्यावसायिक से संबंधित चीज़ों में 42 ईयर से बड़ी तरक्की को दिखाई दे रही है। बोलने के ढंग के कारण भी आपको जीवन में धन मिलेगा, लेकिन पेट से संबंधित परेशानियां भी ये दिखा रहा है कि पेट से संबंधित परेशानियां भी आपको रहने वाली हैं, तो डाइजेस्टिव सिस्टम का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब आपने पांचवा सवाल पूछा है, मेरे दो बच्चों का फ्यूचर कैसा होगा। देखिएगा, उनका फ्यूचर कैसा होगा वो उनकी हथेली के विश्लेषण से पता चलेगा, लेकिन धीरे-धीरे आपका बृहस्पति और आपका शुक्र एक बेहतरीन अवस्था में आ रहा है और ये स्पष्ट बता रहा है कि जहां आपको अपने बच्चों का सपोर्ट जीवन में बहुत अच्छा मिलेगा, वहीं उनकी तरक्की देख करके आपके मन बहुत अच्छी शांति मिलेगी, मन को मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल जीवन में बना रहेगा। छठवां, हमेशा मैं गल-, गलत ठहराई जाती हूँ, मुझे अपने नौकरी और पर्सनल लाइफ में भी ये प्रॉब्लम आ रही है, कृपया इसका समाधान बताएं। इसका एक जड़ है, ये है आपकी हथेली में जो ये चीज़ है, जो नेगेटिव ऊर्जा है। मैं एक आपको जो है वो तो दूंगा ही, आ, जिसको हम कहते हैं वनस्पति स्नान, लेकिन उसके साथ साथ एक गुप्त क्रिया भी दूंगा। शायद मैंने पहले भी लिख के दी थी, लेकिन दोबारा दूंगा मैं, ठीक है ना। उसको बेहतरीन तरीके से करते जाइएगा, यकीन मानिएगा आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। अब आपने एक जो है सातवां प्रश्न पूछा है, अंतिम प्रश्न आप पूछती हैं, आउट ऑफ इंडिया सेटल होना चाहिए, बच्चों को मैं ले जाऊं, उनका फ्यूचर वहां कैसा होगा कि इंडिया में ही रहूं। देखिएगा, 42 ईयर तक आप कोई बहुत बड़ा रिस्क ना लें। क्यों ना लें? क्यों एक तो नेगेटिव ऊर्जा आपकी हथेली में है, दूसरा आपका जो करियर और धन की रेखाएं हैं ये अभी पूरी तरह से स्टेबिलिटी देती हुई नहीं दिखाई दे रही हैं। तीसरा, आपका जो यात्रा का मुख्य ग्रह है और मन का कारक है चंद्रमा, ये चंद्रमा यहाँ पे अभी बहुत ज़्यादा अनबैलेंस है और ये अभी दो से ढाई वर्षों तक आपके मन को गड़बड़ रखेगा। कई बार मानसिक परेशानी से आपको ग्रसित करेगा। कई बार बहुत ज़्यादा भावुकता आपके जीवन में आएगी या हो सकता है आप इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं और मन एकाग्रचित नहीं हो पाएगा। मन कभी-कभी खराब सा रहेगा, अच्छा नहीं रहेगा, मन भटक सकता है, मन उचाट हो सकता है, ठीक है ना, मन व्याकुल हो सकता है, काम कहीं और कर रहे हैं, मन कहीं और गया हुआ है, इस तरह की चीज़ें रह सकती हैं। और मन से सीधा जुड़ा हुआ है व्यक्ति का डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं होगा तो पेट भी कहीं ना कहीं खराब होने की संभावना रहेगी। और ऐसे में माँ का सुख मिलना थोड़ा कठिन हो जाता है या माँ के साथ मतभेदता बढ़ जाती है। इसका आपको ध्यान रखना होगा। इसको ज़्यादा खराब नहीं होने देना है। इसकी एक छोटी सी उपाय दूँगा मैं, उसको ज़रूर करें, आपको बड़ा लाभ होगा। नहीं तो नींद आने में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कैश और बरकत की कमी व्यक्ति के जीवन में आनी शुरू हो जाती है। और दूसरा सबसे बड़ी बात, बेवजह ही व्यक्ति जो है समाज की नज़रों में विलेन बन जाता है। चंद्रमा देखेगा, तन मन और धन तीनों का कारक है। अगर चंद्रमा किसी का खराब है, तन भी खराब रहेगा, मन भी खराब रहेगा और धन के रिजल्ट भी खराब आने शुरू हो जाएँगे। इसकी पहली निशानी है ये। तो यहाँ पे चंद्रमा इस प्रकार से दिखाई दे रहा है और आपके सभी सभी सवाल मैंने यहाँ पे बता दिए हैं। थोड़ा सा और चीज़ों पे एक प्रकाश डालते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ, तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। मिडिल फिंगर भी पूरी तरह से झुकी हुई है यहाँ पे रिंग फिंगर की तरफ। कामयाबी तो जीवन में बहुत अच्छी मिलेगी आपको, लेकिन बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धोपी का काम भी आपको करना पड़ेगा। सूर्य की उंगली पूरी तरह से शनि की तरफ झुकी हुई है। नेचुरल तरीके से सूर्य के गुण आपके अंदर हमेशा बने रहेंगे। यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बनी रहेगी। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो बृहस्पति से की उंगली से थोड़ी बड़ी है, तो कहीं ना कहीं रिस्क लेने की क्षमता ज़्यादा रहेगी और हिम्मती स्वभाव कहीं ना कहीं आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखेंगे ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहेगी। यहाँ तक थोड़ा नाखून बढ़ा दे तो आपको और भी ज़्यादा लाभ होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व रहेगा।
ये रेखा बहुत अच्छी है आपकी। आगे चलकर जब नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव समाप्त हो जाएगा, चंद्रमा अपनी अच्छी स्थिति में आ जाएगी, अच्छी कला में आ जाएगा, तो आपका जो आरोग्य का मामला है, जो तंदुरुस्ती का मामला है और जो स्वास्थ्य का मामला है, इसमें बड़ा सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली रहेंगे। ये रेखा धन और संपत्ति को दिखाता है, लेकिन ये करियर और धन की रेखाएँ जब आपकी पुष्ट हो जाएँगी, इसके लिए मैं एक बहुत बड़ा उपाय दे रहा हूँ। रात्रि के समय का महालक्ष्मी ऐश्वर्य लक्ष्मी का उपाय दे रहा हूँ। नियमित रूप से जो है आपको ये तीन महीने तक करना है, तभी इसका फायदा होगा। और उसके साथ साथ दिव्य योग ध्यान क्रिया भी जरूर करनी है। निश्चित ही बयालीसवें वर्ष से ही होगा, लेकिन तब आपके जीवन में करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी आ जाएगी। तीसरी रेखा भी बहुत अच्छी है, बहुत कम लोगों की हथेली में मिलती है और ये तो देवियों की हथेली में बहुत कम मिलती है। अद्भुत रेखा होती है। इसका मतलब है आप अपने जीवन काल में चाहे शून्य पे बैठे हैं, चाहे बहुत ज़्यादा संघर्ष की स्थिति में बैठे हैं, लेकिन तो भी ये बता रहा है कि आने वाले समय में आप अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख प्राप्त करेंगे ही करेंगे। और आपका बयालीसवें वर्ष से पूर्व जन्म के पुण्य कर्म उजागर हो रहे हैं और उन कर्मों की वजह से ही आप एक अच्छी नॉलेज को प्राप्त करेंगे और बहुत अच्छे धन को भी प्राप्त करेंगे। धनाढ्य व्यक्तियों में आपकी गिनती होगी। ठीक, शुक्र का पर्वत अगर देखेंगे तो घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे, आगे लग्जरी लाइफ की तरफ ज़्यादा आकर्षण रहेगा और इसको भी प्राप्त करेंगे। निम्न मंगल अभी थोड़ा सा खराब है तो निर्णय लेने की ताकतों में थोड़ी दे रहा है, तो इसके लिए जो है मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, इसमें इसका उपाय दे रहा हूँ, जरूर करें। ऊपरी मंगल ठीक है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। ये भी बहुत अच्छी तरह से उभर रहा है, इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। खासकर शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग है, चिकित्सा है, मैनेजमेंट है, वाणिज्य है और कानून है। इन क्षेत्रों में अगर आप काम कर रही होंगी तो आपको बड़ा लाभ आगे मिलने वाला है। शनि भी बहुत अच्छी अवस्था में है, आगे चलकर आपके जो नौकरी वगैरह का मामला है उसमें अस्थायित्व की ओर आप जा रही हैं। सूर्य के बारे में मैं पहले ही बता चुका हूँ।
बुध थोड़ा सा जो है ठीक है, वैसे आगे जाके लाभ होगा। चंद्रमा के बारे में मैं बता चुका हूँ। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।